Solana का चार्ट बन चुका है सबसे स्ट्रॉन्ग चार्ट इस टाइम पे cryptocurrency मार्केट का। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अगर Solana ने 197 डॉलर्स के ऊपर क्लोजिंग दी तो एक नया ऑल टाइम हाई लोड हो रहा है। डिपेंड करता है मार्केट की सिचुएशन पे, बिटकॉइन के अगले मूव पे कि कितना जल्दी ये होता हमें दिखेगा। बट अब यहाँ पे ये क्वेश्चन हो गया है इनवैलिड कि ऐसा होगा कि नहीं होगा। यहाँ पे 99.99% चांस है कि Solana जल्दी ही आपको एक न्यू ऑल टाइम हाई बनाता दिखेगा। Solana जैसे कॉइन्स ने पिछले बुलरन में काफ़ी अमेजिंग गेन दिया। अब Solana एक बहुत ही ऑब्वियस प्ले बन चुका है cryptocurrency मार्केट का, जैसे कि है बिटकॉइन और इथीरियम। सो यहाँ पे Solana ने Solana में तो आपने काफ़ी सारे गेन कमाए होंगे अगर आपकी Solana पे एंट्री थी 2023 में, या फिर आप अगर पिछले बुलरन में भी Solana में ट्रेड कर रहे थे। बट अब हर बुलरन में हमें नए कॉइन आते दिखते हैं और इस बुलरन में भी ऐसा कोई ना कोई कॉइन आएगा जो पास जैसी Solana जैसी रैली देगा। अगर आप देखते हैं तो Solana पे काफ़ी अच्छी वॉल्यूम भी है, काफ़ी अच्छी रेवेन्यू भी है। आज के टाइम पे काफ़ी सारी डैप्स पे काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग Solana से मीम कॉइन से पैसे कमा रहे हैं। Millions of millions of dollars are being made. But यहाँ पे ये तो प्ले ऑलरेडी चल रहा है, राइट। अब यहाँ पे कुछ कॉइन्स हमने देखे Solana के, जैसे कि जुपिटर एक्सचेंज की बात करें तो बहुत ही अमेजिंग गेन जुपिटर ने दिया। अगर आप देखेंगे तो हमने लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल में जुपिटर का ब्रेकआउट दिया था पॉइंट फाइव थ्री सेंट्स पे, और आज के टाइम पे डेढ़ डॉलर चल रहा है। तो हमने मीम कॉइन्स तो कैच नहीं किए, बट यहाँ पे हमने जुपिटर जैसे कॉइन से, Solana जैसे कॉइन से एक डिसेंट प्रॉफिट बनाया है। अब ये सारी चीज़ें तो पास्ट में हो गई, राइट। अब हमें ढूंढना है ऐसा प्ले जो हमें Solana जैसा ही गेन दे दे इस बुल रन में, ताकि हम भी फाइनेंशियली फ्री हो पाएँ। यही सबका यहाँ पे गोल है। बट क्रिप्टो में ओवरनाइट सक्सेस की जगह ओवरनाइट बर्बादी ज़रूर हो जाती है अगर आप सही से काम नहीं करते हैं, रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी नहीं यूज़ करते हैं। तो उस चीज़ को हमेशा प्रायोरिटी में रखें कि सिर्फ अपसाइड ही नहीं होती है, डाउन साइड भी होती है। सो जो भी आप पैसा लगा रहे हो, मैंने कई बार बात करी है अपनी वीडियोस में कि फंड मैनेजमेंट पे आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसी अपॉर्चुनिटी जहाँ पे शायद आप ऐसे मीम कॉइन ढूंढ पाओगे, जहाँ पे शायद आप नया Solana ढूंढ पाओगे, या फिर जुपिटर जैसा कोई कॉइन आप यहाँ पे ढूंढ पाओगे। तो आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ new blockchain like Solana in 2021। यहाँ पे ऐसा पंप मैं एक्सपेक्ट करता हूँ जैसा हमने Solana में देखा था पास्ट में, ठीक है। कैसे ये डिफरेंट है ब्लॉकचेन Solana से, इज इट बेटर और नॉट. यहाँ पे रीसेंट अपडेट और पार्टनरशिप क्या है इस ब्लॉकचेन के बारे में, कितना गेन बचा है इस कॉइन में, कितना गेन है आगे आप देख सकते हो mid term to long term में, और कैसे आप यहाँ पे ब्रेकआउट को आइडेंटिफाई कर सकते हो। ब्रेकआउट के लेवल भी मैं आपको बताने वाला हूँ, और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि इसके इकोसिस्टम से आप कैसे पैसा बना सकते हो, राइट। सो अगर आप इन सब चीज़ों को यूज़ करके पैसा बनाते हो और पास्ट में आपने हमारी वीडियो से पैसा बनाया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा। आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स का, और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, because this is the best cryptocurrency YouTube channel. और यहाँ तक पहुँचाने के लिए हमें बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पे ही नए हैं तो ऑब्वियसली आप Telegram पे नहीं जुड़े होंगे। Telegram का एक ही ऑफिशियल चैनल है जहाँ पे मैंने आपको प्रॉमिस किया है जैसे ही आई ओ डॉट नेट और इथर जैसे कॉइन लॉन्च होंगे अपने साथ ही मैं बाइंग स्ट्रैटेजी आपको देने वाला हूँ Telegram पे। तो Telegram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल लिंक से ही ज्वाइन करिएगा, किसी भी फेक लिंक को ज्वाइन मत करिएगा। और अभी तक आपका अगर TWITTER पे अकाउंट नहीं है तो TWITTER पे अकाउंट बना लीजिए, बिकॉज TWITTER पे मिलता है आपको काफ़ी सारा अल्फा जो आपको यूट्यूब से फास्ट आपको TWITTER पे मिल जाएगा, क्योंकि सारी चीज़ें यूट्यूब पे डालना पॉसिबल नहीं है, तो सारी काफ़ी सारी एनालिसिस हम TWITTER पे भी डालते हैं जो आपके काफ़ी काम आ सकती है। नीचे दिया हुआ है मैंने ऑफिशियल लिंक TWITTER का, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, देख सकते हैं आगे फॉरवर्ड मैं आपको चार्ट्स, एनालिसिस, मीम्स और न्यूज़ यहाँ पे टाइम टू टाइम देता रहूँगा। तो आज के कॉइन की बात करें तो आज के कॉइन का नाम है एप्टोस। अगर आप देखोगे SOLANA को देखो, ठीक है, दोनों में हम कंपैरिजन करेंगे आज, ठीक है। SOLANA को अगर हम देखें तो SOLANA एक काफ़ी बड़ी मार्केट कैप पे इस टाइम पे बैठा हुआ है, राइट। सो SOLANA एक जैसे इथीरियम हो गया आज की डेट में, वैसा ही कॉइन बन चुका है। 85 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप पे। ऑब्वियसली एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है, काफ़ी लोगों ने पैसा बनाया भी है, बट कंपेरेटिवली अगर आप पिछले बुल रन से कंपेयर करो तो पिछले बुल रन वाला गेन नहीं देने वाला आप SOLANA, राइट। ये सब आपको पता होना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे SOLANA डेढ़ डॉलर पे लॉन्च हो गया, ढाई सौ डॉलर पे चला गया था। सो हंड्रेड एक्स से ज़्यादा का गेन वहाँ पे था और मार्केट जो है वो मेच्योर होती जा रही है, तो हो सकता है हंड्रेड एक्स तो ना मिले, but we want to catch maximum gains. अगर आप देखोगे एप्टोस को तो दो डॉलर पे एक टाइम पे एप्टोस का बॉटम लग गया था, राइट। और उस बॉटम पे ही हमने इसको कैच किया था जनवरी में और बीस डॉलर तक राइट किया था। काफ़ी एप्टोस हमने वहाँ फ्री किया अपनी होल्ड योर प्रॉफिट स्ट्रैटेजी को यूज़ करके। अगर आपको नहीं पता होल्ड योर प्रॉफिट स्ट्रैटेजी के बारे में तो इट्स अ स्ट्रैटेजी जहाँ पे आप अपना पैसा मार्केट से निकाल लेते हो और प्रॉफिट को राइड करते हो। तो काफ़ी प्रॉफिट्स हम एप्टोस में पहले भी यूज़ कर रहे थे, होल्ड कर रहे थे और अभी भी हमने यहाँ पे ब्रेकआउट पकड़ा है। एप्टोस का चार्ट भी बहुत इंटरेस्टिंग है, एप्टोस में डेवलपमेंट भी बहुत इंटरेस्टिंग है। एप्टोस ऑल ओवर एक इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट है जिस पे लोगों का ध्यान नहीं है, और जहाँ लोगों का ध्यान नहीं होता वहाँ पे ज़्यादातर बड़े गेन्स बनते हैं। अगर बात करें ये डिफरेंट कैसे है SOLANA से, तो SOLANA जो है वो रस्ट कोडिंग लैंग्वेज पे चलता है। सबसे पहली जो कोडिंग लैंग्वेज थी यहाँ पे अगर आप देखोगे एल वन ब्लॉकचेन्स में, तो वो हम बोल सकते हैं कि इथीरियम की सॉलिडिटी थी। उसके बाद रस्ट आया जो कुछ स्टेप्स आगे था सॉलिडिटी से, और वहाँ पे SOLANA से अट्रैक्शन बन गया। और यहाँ पे जो ये प्रोजेक्ट है एप्टोस, मूव लैंग्वेज जो है मूव लैंग्वेज पे बना हुआ है, और वो बोला जाता है कि रस्ट से भी थोड़ी सी बेटर है। देखो ये टेक्नोलॉजी वाइज चीज़ें चलती हैं, बट क्रिप्टो में हाइप ज़्यादा काम करती है और हाइप इनकी काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। क्यों होने वाली है इसका रीज़न बता देता हूँ। यहाँ पे आप सबसे पहले देखेंगे मार्केट कैप, तो मार्केट कैप सिक्स बिलियन डॉलर है। ऑब्वियसली ये भी एक काफ़ी बड़ी मार्केट कैप है। This is not gonna go to hundred X, but जितनी मार्केट कैप SOLANA ने कैप्चर करी थी लास्ट बुल रन में, अगर उतनी भी कैप्चर कर लेता तो, तो ये भी आपको दो सौ से ढाई सौ डॉलर का कॉइन जाता दिखेगा। बट ये बात सुन के यहाँ पे पूरे पैसे लगा के बैठ जाना एक अच्छी चीज़ नहीं होगी, राइट। तो पूरी वीडियो देखिए, एंड तक देखिए, आपको काफ़ी सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। सो यहाँ पे आप देखेंगे तो डेवलपमेंट वाइज देखोगे तो फास्टेस्ट ग्रोइंग नॉन ईवीएम है कि नॉन ईवीएम लेयर वन ब्लॉकचेन है। यहाँ पे आप देख सकते हो कंपैरिजन करा हुआ है काफ़ी सारी ब्लॉकचेन से। तो एप्टोस जो है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग है। इनके डीफाई इकोसिस्टम में भी काफ़ी कुछ हो रहा है। इनकी रिसेंट पार्टनरशिप भी है फॉर गेमिंग, और गेमिंग एक बहुत बड़ा सेक्टर है आने वाले टाइम में, राइट। सो इनके सीईओ ने ट्वीट कर रखा है, सीईओ भी टेक वर्ल्ड में काफ़ी पुराने बंदे हैं and they are also working on Aptos operating system. तो यहाँ पे हो सकता है एप्टोस भी आने वाले टाइम में Solana की तरह अपना मोबाइल ले आए और एक नई टेक्नोलॉजी, नई हाइप है। इनकी पार्टनरशिप भी काफ़ी मैसिव है, पास्ट में इनने काम किया हुआ है मेटा में, तो ऑब्वियसली बातचीत भी है कॉर्पोरेट सेक्टर में। और कॉर्पोरेट जो कल्चर है वो धीरे धीरे, या फिर बोल सकते हैं जो कॉर्पोरेट पीपल हैं, they are entering the crypto space. So यहाँ पे पूरा पूरा ध्यान देने की आपको ज़रूरत है एप्टोस पे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, इनकी एक पार्टनरशिप तो अभी भी है ए डब्ल्यू एस क्लाउड से, जस्ट फॉर गेमिंग, राइट। तो यहाँ पे ये गेम स्टैक एप्टोस का है और यहाँ पे गेम्स आने की बहुत ज़्यादा संभावना है आगे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ए आई के लिए भी इनकी पार्टनरशिप है माइक्रोसॉफ्ट से, तो दो बड़ी बड़ी कंपनी से इनकी पार्टनरशिप हो गई है within one year of launch. So this is very very bullish. 2022 and में हमें एप्टोस आता दिखा, 2023 में इनने काफ़ी काम किया, 24 में इनकी काफ़ी पार्टनरशिप्स हो रही हैं। सो प्रोजेक्ट अच्छी तरीके से काम कर रहा है। अगर आप देखोगे सो इन्होंने यहाँ पे अपनी जगह बना ली यूनिटी एसेट स्टोर के वेब थ्री टूल्स में, यानी कि जो यूनिटी एसेट स्टोर है, अगर आपको यूनिटी इंजन के बारे में नहीं पता, काफ़ी सारी मोबाइल पे जो आप गेम्स खेलते हो यूनिटी इंजन पे बनती है, और इन्होंने आज से एक डेढ़ साल पहले ही वेब थ्री को सपोर्ट दे दिया और यहाँ पे एप्टोस को भी आप यूज़ करके अपनी गेम्स में यूज़ कर सकते हो if you are a game developer. So यहाँ पे काफ़ी अच्छी ट्रैक्शन आगे गेमिंग बुलरन में भी इसको मिल सकता है, एआई में भी ये काम कर रहे हैं, लेयर वन ब्लॉकचेन ये है ही। अब यहाँ पे बात करते हैं इसके चार्ट की, तो चार्ट मुझे काफ़ी लगता है एक्साइटिंग, क्योंकि अगर आप देखोगे बाकी लेयर टू लेयर वन ब्लॉकचेन्स को तो काफ़ी सारी ब्लॉकचेन्स पंप हो गई, राइट। जैसे कि एस ई आई, सुई, जितने भी नए कॉइन्स आए सब नए ऑल टाइम हाई बना रहे हैं, बट एप्टोस यहाँ पे अभी तक लैक कर रहा था। अगर आप देखोगे तो पास में मैंने आपको वीडियो में बताया था कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था ब्रेकआउट के लिए, तो ये लेवल ब्रेकआउट हो गया, विच इज़ गुड. अब अगला टारगेट जो मैं एप्टोस के लिए देखता हूँ that is somewhat around twenty dollar, जो पहले की वीडियो में ये देख चुके हैं लोग, उनको पता है कि यहाँ पे भी हमने ब्रेकआउट दिया था, नाइन डॉलर्स पे भी दिया था और वो यहाँ अच्छे खासे प्रॉफिट में है। बट अगर आप ये ब्रेकआउट भी कैच करते हो तो फोर्टी एट परसेंट का गेन श्योर शॉट आपको मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है, ये ब्रेकआउट तो हो गया, अगर वीकली टाइम फ्रेम में देखोगे सो वीकली टाइम फ्रेम में हम यहाँ पे अपने कस्टम इंडिकेटर को यूज़ कर रहे हैं और देख रहे हैं क्या प्रोबेबिलिटी हो सकती है एप्टोस में। सो लास्ट टाइम जब ऐसा हमें कुछ होता दिखा था कि जब ये बुलिश जोन में चला गया था ऑसिलेटर हमारा, तब ये ग्रीन लाइन नहीं थी ऑब्वियसली, राइट। और यहाँ पे गन पाउडर ने हमारा साथ दिया था, तो एप्टोस ने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके की कैंडल प्रिंट करी थी वीकली टाइम फ्रेम में। यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके का पंप था फोर नाइन्टी फाइव परसेंट का, एंड यहाँ पे ऑलरेडी ये वीकली टाइम फ्रेम में पंप अगर हम यहाँ से भी कंटिन्यू रखते हैं तो ऑलरेडी सिक्सटी परसेंट का हो चुका है और यहाँ पे बीस डॉलर पर जब जाएगा तो सौ परसेंट का गेन ये दे चुका होगा। अब यहाँ पे आप दो चीज़ें कर सकते हो। अगर आपको एप्टोस में कन्विक्शन है तो आप यहाँ पे पहली बात तो आपको रिसर्च करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग क्या गलती करते हैं कि किसी भी कॉइन में पैसा लगाते हैं, किसी भी यूट्यूबर की वीडियो देख के उनको पता नहीं होता एग्जैक्टली वो पैसा लगा कहाँ रहे हैं। तो ये मार्केट है, ये अगर मैं आपको दिखा रहा हूँ कुछ बुलिश चीज़ तो ये चार्ट है, ये चेंज भी हो सकता है ओवरनाइट, राइट। ओवरनाइट चार्ट चेंज हो गया, उसके बाद आपकी एक रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी नहीं थी, आपको कन्विक्शन नहीं थी और आपने एंट्री ले रखी है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, you will buy high and sell low. ऐसा काफ़ी सारे लोगों ने किया होगा, ऐसे काफ़ी सारे लोग कर भी रहे हैं, and this is the worst mistake to do in bull run, because आपका गेन काफ़ी ज़्यादा हद तक मिस हो सकता है और आप अपनी कैपिटल को घटाते जा रहे हो। तो ये चीज़ हमें नहीं करनी है। सो अगर आपसे ये मिस हो गया ब्रेकआउट एप्टोस का, तो what you can do is you can use partial entries. मैं आपको बता देता हूँ, as long as Aptos is above thirteen Point six one dollars we are bullish. ऐसा भी हो सकता है एप्टोस इस प्राइस लेवल को एक बार रिटेस्ट करने आ जाए and then we go up. So ready आपको दोनों साइड के लिए रहना है। अब इस चीज़ के चांसेस कितने I don't know कि यहाँ रिटेस्ट करेगा नहीं करेगा, बिकॉज मैं बड़े टाइम फ्रेम में चार्ट देख रहा हूँ। वीकली में it is bullish, three day time frame में इट इज़ बुलिश, एंड यहाँ पे देखते हैं अगर हम वन डे टाइम फ्रेम में चीज़ों को तो हमें और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। वन डे टाइम फ्रेम में भी it is bullish. So I expect कि यहाँ पे थोड़ा सा साइड वेट साइडवेज कंसोलिडेट हो गया, फिर ये पंप होगा, और फोर आवर में भी काफ़ी बुलिश है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। सो यहाँ पे या तो आप एप्टोस को अभी पार्शियल एंट्री के थ्रू खरीद सकते हो। पार्शियल एंट्री का मतलब होता है कि जितनी आप एंट्री ले सकते हो उसकी फिफ्टी या फोर्टी परसेंट आप एंट्री ले रहे हो और बाकी का पैसा आप हाथ में रख रहे हो, ताकि कल को अगर कोई वर्स्ट केस सिनेरियो हो जाए या आपको एक अच्छी डिप मिले तो आप बाय कर पाओ। अब बहुत सारे लोगों की एक प्रॉब्लम है कि वो वीडियो देखते हैं, पार्शियल एंट्री लेते हैं और जैसी ही चीज़ नीचे जाती है तो वो वहाँ, यहाँ पे कंप्लेंट करना चालू कर देते हैं, क्या हुआ क्या हुआ। सो आप स्पॉट में काम कर रहे हो, पहली बात तो मेरी कोई भी वीडियो आपको सपोर्ट नहीं करती है फ्यूचर TRADING करने के लिए, बिकॉज मैं बड़े टाइम फ्रेम में आपको चीज़ों के एनालिसिस देता हूँ, तो मेरी वीडियो देख के फ्यूचर TRADING में आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप फ्यूचर TRADING करना चाहते हो तो try to learn first and then try to trade. मैं यही आपको बोलना चाहूँगा, क्योंकि आगे देखो इतना ईजी है बुल रन में पैसा कमाना, स्पॉट में इतना पैसा बन रहा है कि आपको ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की ज़रूरत है नहीं चीज़ों को। सो पार्शियल एंट्री आप लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। थ्री पॉइंट सिक्स वन के नीचे अगर एप्टोस क्लोज होता है then it is a problem. जब तक इसके नीचे नहीं क्लोज हो रहा, my target first target remains at twenty point three four dollars. यहाँ पे मैंने एक अलर्ट भी लगा रखा है और जैसे ही ये प्राइस टूटता है हमें यहाँ पे नई ऑल टाइम हाईएस्ट बनते दिखेंगे। ये चार्ट होता चला जाएगा छोटा। पास्ट में मैंने काफ़ी वीडियो में बताया कि चार्ट छोटे होते चले जाते हैं। सो ये तो बात हो गई उन लोगों के लिए जो सेफ प्ले करना चाहते हैं, जो एप्टोस इकोसिस्टम में एप्टोस में इन्वेस्ट करके प्ले करना चाहते हैं, बिकॉज ऑब्वियसली थर्टीन डॉलर का है तो अगर वन थर्टी डॉलर भी जाता है लॉन्ग टर्म से अगर आप देखेंगे सो समवॉट राउंड आपको, या फिफ्टीन डॉलर से अगर आप देखेंगे हंड्रेड डॉलर भी, सो फाइव सिक्स एक्स का गेन आपको मिलेगा। बट आपको अगर और ज़्यादा गेन चाहिए तो अभी आजकल लोग क्या कर रहे हैं कि आजकल लोग इसके ऊपर मीम कॉइन्स ट्रेड कर रहे हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं मीम कॉइन नहीं ट्रेड करता हूँ। आजकल एक ये मीम कॉइन बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है विच इज़ जी यू आई। मैं इसमें अपना एक भी रुपये नहीं लगाऊंगा क्योंकि मैं एप्टोस को नीचे ही कैच कर चुका हूँ। तो एप्टोस में I am making good money, so why would I shift my profits. But आपके डीजन लेवल पे डिपेंड करता है, आप कितना रिस्क ले सकते हो उस पर डिपेंड करता है। If you want to take some risk you can explore some meme coins with small amount of money. मैं वैसे तो नहीं करता हूँ, एंड अगर आप मुझे फॉलो करते हो तो मैं तो एप्टोस में ही ध्यान देता हूँ। अब जैसे हमने यहाँ पे जे टी ओ में, सॉरी जुपिटर में पैसा बनाया, राइट। सो ऐसे बहुत सारे प्रोटोकॉल्स आपको देखने को मिल जाएंगे एप्टोस के इकोसिस्टम में। आप जा सकते हो डैप रेडार पे, वहाँ पे चेक कर सकते हो कि कौन सी डैप्स जो हैं वो सबसे टॉप पे चल रही हैं एप्टोस पे, क्या उनमें काम चल रहा है, करती क्या है वो। जैसे कि यहाँ पे वाई वाइब्रेंट एक्स है एंड यहाँ पे काफ़ी अच्छा यूज़र ग्रोथ होता दिख रहा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे गेम्स भी काफ़ी सारी हैं। एप्टोस के इकोसिस्टम पे जाके आप एप्टोस फाउंडेशन डॉट ऑर्गेनाइजेशन पे जाके, इकोसिस्टम पे जाके आप प्रोजेक्ट्स को चेक कर सकते हो और यहाँ पे आपको next three to four five X projects मिल जाएंगे। तो ये तो हो गया डीजन पार्ट, जहाँ पे आप नए प्रोजेक्ट्स ढूंढ लेते हो किसी भी इकोसिस्टम में जो कि कॉइन के साथ साथ पंप हो सकते हैं। अब Solana में हमने देखा Solana पंप हुआ, मीम कॉइन पंप हो गया, जुपिटर पंप हो गया। Solana is very very strong. So Aptos को भी मुझे लगता है कि ऐसा ही स्ट्रॉन्ग बना दिया जाएगा इस बुल रन में, क्योंकि सपोर्ट ही बहुत अच्छा है। एंड चार्ट भी यहाँ पे पूरा पूरा इंडिकेशन देता है कि आने वाले टाइम में जैसी ग्रोथ हमें Solana में देखने को मिली है, एप्टोस में भी देखने को मिलेगी। सो एप्टोस पे काफ़ी सारे लोगों की जो पास्ट में हमारे साथ जुड़े हुए थे ऑलरेडी एंट्री होगी, they must be enjoying their profit. But आप लोगों को पता है कि हम कभी भी तीस चालीस बीस परसेंट प्रॉफिट को एंजॉय नहीं करते। We want at least fifty to hundred percent gain. So Aptos पे आप पूरा ध्यान रख सकते हो, आपकी एंट्री मिस अभी भी नहीं हुई है। This has just not started yet. मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है आगे एप्टोस में। और अगर आपको लगता है कि नहीं अभी नहीं लेना मेरे को entry, it is already pump, so यहाँ पे आप अलर्ट लगा के रख सकते हो twenty point three four dollars पे। जब इसके ऊपर क्लोजिंग मिलनी चालू होगी, जब प्राइस एक्शन कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा, obviously it will not go in one go, हो सकता है इसके ऊपर और फिर नीचे एक बार फेक आउट दे, फिर कंसोलिडेट करके it will go up. So इस मूव को भी आप पकड़ सकते हो यहाँ पे। काफ़ी सारे लोगों की गलतफहमी है कि ऑल टाइम हाई के पास पहुँच गई ये चीज़ तो गेन कम है। आपको ये पता होना चाहिए कि जब ऑल टाइम हाई टूटता है, we are in a bull run, तो नए हाइज की तरफ चीज़ें जाती हैं। तो यहाँ पे सुई भाग चुका है, एस ई आई भाग चुका है, Solana भाग चुका है, काफ़ी सारी लेयर वन ब्लॉकचेन परफॉर्म कर रही हैं और यहाँ पे हाई चांसेस हैं कि Solana एप्टोस भी परफॉर्म करेगा। और यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी दो तरीके से मिल सकती है। अगर आप चार्ट पे बैठ सकते हो तो well and good for you, फिर आप चार्ट देख के डिसीजन ले सकते हो। बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो you can use a simple strategy which is partial entries. और पार्शियल एंट्री बनाने के बाद उसके बाद ये डंप हो जाता है या आपको लगता है कि यार ये नीचे आ रहा है, मुझे नुकसान हो रहा है, तो आपके हाथ में पैसा है, आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक स्ट्रैटेजी के साथ चल रहे हो तो उस स्ट्रैटेजी में आपको बाद में डरने की ज़रूरत नहीं है। आपने अगर फिफ्टी परसेंट एंट्री ली थी तो फिफ्टी परसेंट हाथ में रखा, तो वो एक स्ट्रैटेजी थी आपकी कि अगर बाई चांस नीचे आता है तो I will load up more. और ये स्ट्रैटेजी काम कैसे करेगी जब आपके पास होगी कन्विक्शन। कन्विक्शन का एक बहुत मेजर रोल है किसी चीज़ में। अगर आपको बिलीव ही नहीं है तो उसको मत खरीदो, अगर आपको दोबारा किसी से पूछना पड़ जाएगा अब इसका क्या होगा। सो, अब इसका क्या होगा वो आपको पता होना चाहिए, तभी आप पैसा बना पाओगे, जैसा हमने पास्ट में एक साल में देखा है। बहुत अच्छी वीडियोस और बहुत अच्छा कंटेंट मैं आपके लाने वाला हूँ आने वाले हफ्तों में। कोशिश करूँगा आपके लिए नए नए कॉइन्स मैं लाता रहूँ, जहाँ पे आपको ब्रेकआउट्स मिलते रहे, जहाँ पे आपको ऑन टाइम अल्फा मिलता रहे, ताकि आप जब लोग जब बाकी लोग फोमो में हों तो आप ज़रूर प्रॉफिट बुक कर रहे हो। जो लोग पहले से देख रहे हैं उन्होंने ऑब्वियसली एप्टोस को काफ़ी नीचे कैच किया है, क्योंकि मैंने यहाँ पे नाइन डॉलर के लेवल पे भी वीडियो बनाई थी। I made a video around this level as well. So यहाँ पे एप्टोस पे मेरी पूरी पूरी कन्विक्शन है, मुझे ऐसा लगता है कि ट्वेंटी डॉलर मार्क तोड़ना भी इसके लिए बड़ी बात नहीं होगी। बट फिलहाल first target I will keep as twenty dollars because nine point something पर रीसेंट एंट्रीज है। पास्ट एंट्री हमारी इस बॉटम के नियर भी है, फाइव डॉलर के नियर सितंबर में। सो अब हम कोशिश करेंगे कि ट्वेंटी डॉलर पे थोड़ी सी कैपिटल लोड ऑफ करके प्रॉफिट को करेंगे राइड लॉन्ग टर्म के लिए, और अपनी इस कैपिटल को जो हम फ्री करेंगे उसको नए कॉइन्स में यूज़ करेंगे। तो Solana तो देखो एक ऑब्वियसली ऑब्वियस प्ले हो चुका है, यानी कि ये करेगा ही करेगा परफॉर्म, राइट। ये तो इथीरियम खरीदने वाली बात हो गई, बिटकॉइन खरीदने वाली बात हो गई, बट एप्टोस पे अभी भी किसी का ध्यान नहीं है, तो एप्टोस पे आप ध्यान दोगे सो यहाँ पे आपको मेजर गेन्स बनते दिख सकते हैं। अभी भी कोई अपॉर्चुनिटी स्किप नहीं हुई है, पार्शियल एंट्री लेना, बट पहले दो से तीन घंटे बाय का बटन दबाने से पहले दो से तीन घंटे किसी भी चीज़ की रिसर्च को दिया करो। राइट इट डाउन कि क्यों आपको एप्टोस पसंद है, क्या डेवलपमेंट है इसके पीछे, जो ओनर है, इनके सीईओ हैं, उनका क्या रोल है, जो इनकी पार्टनरशिप है उनका फ्यूचर क्या हो सकता है, चार्ट क्या कहता है। ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं क्योंकि आपका पैसा हार्ड अर्न्ड है। सो उस पैसे को ध्यान से लगाएं एंड आई होप कि इस बुल रन में आप ज़बरदस्त गेन बनाएं ताकि पिछले बुल रन का जो आपका रिग्रेट है वो हो जाए दूर। तो मिलते हैं दोबारा, ध्यान रखिएगा, मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, वीडियो का लाइक टारगेट है वन थाउजेंड लाइक्स का एंड आई होप कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा ताकि मंडे को आपको हम ऐसा अमेजिंग कंटेंट ला के दें।